हेलो एवरिवन यू आर वाचिंग यूट्यूब चैनल ओनलाइन एजूकेशन आएम एसिस्टेंट प्रोफेसर प्रवीन ठाकुर आज जिस सम्हातो पूर्ण वीडियो को लेकर मैं आप लोगों की वीच संबंधित हूँ ये संबंधित है हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्व कमिशन ने एकिस ग्यारा दो हजार बाईस को एच्पी पीएसी ने कॉलेज केडर एसिस्टेंट प्रोफेसर जियॉलजी का पेपर कंड़क्ट किया था और इसका जो ग्रामर हिंदी इंग्लिश जी के सेक्शन एच्पी जी के वाला सेक्शन जो है मैं आप लोगों के बीच 21.11 को ये पेपर हेल्ड किया गया था सॉल्व करके आप लोगों के बीच प्रस्तुत कर रहा हूँ तो जो भी विद्या थी जो भी एस्पेरिंट्स ने हैं और कॉलेज केडर की त्यारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो महतुपूर्ण होने वाली है यदि आप चैनल पर न करते हैं 71 से इसमें जो है हमारे पास सबसे पहले इंग्लिश सेक्षन से प्रशन पूछा गया था सबसे पहले इंग्लिश सेक्षन शुरू हो रहा है तो इंग्लिश सेक्षन में पहला प्रशन पूछा गया था चेंज दो फॉल्विंग इंटू ता पैसिव वोइड्स और पहला जो passive voice आप से active voice पुछा गया था और चार option आप से पुछे गए थे इसमें जिससे जो सही answer है इसका जो right answer है वो B होगा आपके पास भाई आज your friends not obeyed by you तो इसका right answer जो है आपके पास ये रहेगा B 71 कब 72 जो इसमें प्रशन पुछा गया था वो आप से पुछा गया था choose the correct sentence तो आपने choose correct sentence को आपने choose करना था और इसमें जो आपके पास correct sentence है वो ये है was it he who got injured during the match तो ये 101% right answer है ये authentic answer की जो HPPC ने release किये है उससे मैं आपको बता रहा हूँ तो ये 101% जो है right answer है तो दूसरे का 72 का जो right answer वो आपके पास B है was it he who got injured बाकी ये सारे की सारे आपके पास wrong sentence है तीनों की तीनों जो है इनकी formation गलत है 73 नमबर प्रशन जो पुछा गया था आप से यहां पर ये पुछा गया था choose the correct indirect from the following तो आपने indirect choose करना था from the following और इसका जो आपके पास right answer है वो भी B है ये जो है right indirect है मेरा asked me when I was coming back home तो ये जो है यहां पर right indirect है इन सब में से छीक है अगला प्रशन देखते हैं अगला प्रशन 74 ये भी आपसे English section में ही अभी पुछा गया है which of the following explains the given expression और जो आपके पास expression है how he is an imposter तो 74 का जो आपके पास right answer होगा वो होगा D he poses to be what he is not ठीक है तो ये इसका right answer है 74 का 75 number प्रशन पुछा गया था आपसे which of the following conveys similar meaning to the given expression और expression आप लोगों से पुछा गया था I like her because she is a kind, hurted person तो 75 का जो right answer रहेगा वो A रहेगा अंसर की के according she is a kind, hurted person for which I like her तो ये इसका right answer है बाकी सारे के सारी ये जो है wrong expression है इसके ठीक है 75 number 76 number प्रशन जो है आपसे arrange करने के लिए पुछा गया था arrange the following jumbled parts into a meaningful sentence तो सबसे पहले आपसे P में पुछा गया था P, P में पुछा गया था and bronchitis for और Q में पुछा गया था heart disease, lung cancer R में पुछा गया था passive smoking R और S में पुछा गया था no fault of theirs और T में पुछा गया था equally prone to तो जो इसका right answer है 76 का right answer हमारे पास R, T, Q, P, S है सबसे पहले जो है number 1 पर हमारे पास R है passive smokers R फिर उसके बाद हमारे पास T है passive smoker R equally prone ठीके फिर उसके बाद जो है prone to Q, heart disease, lung cancer उसके बाद हमारे पास Q है Q के बाद हमारे पास P है and bronches for और last में हमारे पास फिर यहाँ पर S है तो यह हमारे पास right sequence है passive smoker R equally prone to फिर उसके बाद heart disease, lung cancer और उसके बाद है bronches for and no fault of there सबसे last में आएगा तो right answer यह है R, T, Q, P, S इसका ठीके अगला जो प्रशन इसमें पूछा गया था assistant professor जियोल जी इसमें जो अगला प्रशन पूछा गया था choose the option which explain the given expression तो इस given expression का answer कौन सा आप से पूछा गया था solution is such an agile athlete तो 77 का जो आपके पास right answer है वो रहेगा A, she is quick and active यह जो है right expression है इसका solution is such an agile athlete ठीक है, 78 नमबर प्रशन अब आ रहे हैं हम हिंदी section में हिंदी section में जिस तरीके के आपसे प्रशन पूछे गया है पहला प्रशन पूछा गया है should शब्द का विकल्प चुने ठीक है, तो जो आपके पास यहाँ पर should शब्द है, वो है B विशी का, यह जो है आपके पास right answer यहाँ पर रहेगा, should शब्द का ठीक है, 80 नंबर प्रशन पूछा गया था आपसे, 80 नंबर प्रशन पूछा गया है, निमलिखित किस बाक्या में निजबाचक सर्वनाम का प्रयोग हुआ है, 80 नंबर प्रशन पूछा गया है, इसका जो right answer आपके पास बो है, आप भला तो जग भला, तो आप भला तो जग भला में निजबाचक सर्वनाम का प्रयोग हुआ है, 81 नंबर प्रशन पूछा है, वो अध्यांत भीरू है, रिखांकित पद क्या है इसमें, तो 81 का जो आपके पास right answer है, वो है, C, इसमें प्रविशेशन जो है, यह इसमें अंत्यांत भीरू में रिखांकित पद है 82 नंबर प्रशन पूछा गया था इसमें, आपके पास जिन पदों या अभिवों के मेल में एक मुख्य बाक्य में या एक या एक से अधिक आश्रित उप वाक्य जोड़े जाते हैं, उन्हें क्या कहते हैं तो जिन पदों या अभिवों के मेल से एक मुख्य वाक्य या एक अन्य एक या एक अधिक आश्रित उप वाक्य जोड़े जाते हैं उन वाक्यों को जिस चीज का नाम दिया जाता है, उन्हें ब्याधी करन अंसर है ये समस्त पद है आपके पास पार्चाला तो ये इसका राइट अंसर रहेगा 84 नंबर पशन पुछा गया था निमन लिखित में से कौन सा शब्द मेग का प्रयावाची नहीं है तो 84 का जो राइट अंसर है B बारिज जो है मेग का प्रयावाची नहीं होता बाकी बारिध, बारिधर, पयोधर ये जो है इसके प्रयावाची होते हैं 85 नमबर प्रशन जो पूछा गया था अब आ रहे हम HPGK के उपर अब HPGK जो है यहां से आपसे शुरू आपके आपसे पूछा गया है तो HPGK में जो पहला प्रशन पूछा है which of the following is correct about the hearty community of Himanjal Pradesh ठीके तो प्रदेश में sorry, हाली community पूछा गया है यहां पर तो हाली समुदाय के बारे में भारत में जो है हिमांचल प्रदेश में क्या सही है हिमांचल प्रदेश में हाली समुदाय के बारे में क्या सही है वो आपने बताना था तो 85 को जो right answer है यह अधिकतर चमपा जिले से है तो हाली समुदाय के बारे में पूछा गया है ना कि हाटी हाटी सिर्मोर में है ठीके, next जो प्रशन पूछा गया है आपसे 86 नंबर प्रशन पूछा गया है हिमांचल जीके में इमाचल प्रदेश के निमन में इसे किस जिले में कुमार वहा जील स्तित है तो कुमार वहा जील जो है यह हिमाचल प्रदेश के मन्डी जिले में स्तित है ठीके, 86 का जो right answer है वो D रहे गा हमारे पास 87 नंबर पुछा गया था हम लोगों से हिमाचा प्रदेश के कुलू के निमन में से उस राजा की सही पहचान करी जिसके समय मूर क्राफ्ट वहां गया था तो आपने identify करना था हिमाचा प्रदेश के कुलू के निमन में से उस राजा की सही पहचान जिसके समय में मूर क्राफ्ट वहां गया था तो 87 का जो right answer है हमारे पास वो है C, राजा अजीत सिंग के समय जो है मूल क्राप्ट वहाँ आया था ठीक है 88 नमबर जो प्रशन पुछा गया था ये भी हिमाणचा प्रदिश जी किसी संबंदित है निमन मैंसे किस वर्ष नोरहा रिचर्ड निमन मैंसे किस वर्ष नोरहा रिचर्ड की पुष्टक मदर अर्थ प्रकाशित हुई तो 88 का जो right answer है that is D, 1956 में मदर अर्थ जो है नोरहा रिचर्ड द्वारा ये पुष्टक लिखी गई है 89 नमबर पुछा गया था समाज कलियान समाज कलियान योजना के अंतरगत हिमाजर प्रदीश में 2022 के आरंब तक निमन मैंसे कितने प्रकार की प्रियोग शाला के परिक्षन लोगों के लिए मुप्त हुए हैं तो how many types of laboratory tests are made free for people of हिमाजर प्रदीश under the social welfare scheme in early 2022 तो 89 का जो right answer है बच्चों हमारे पास 89 का right answer है B 56 type के जो test है वो free हुए है 87, 89 का जो हमारे पास right answer है वो है B 56 जो है इसका right answer हेगा 90 नंबर प्रशन पूछा गया था हिमाजर प्रदीश के आर्थिक सर्वेक्षन 2021 के उनसार निमन मैंसे किस जिले ने good governance index 2010 में शिर्ष स्तान प्राप्त कर लिया है तो जिस जिले ने good governance index में आर्थिक सर्वेक्षन 2021-22 में शिर्ष स्तान प्राप्त किया है ये जिले है हमीरपूर हमीरपूर जो है right answer है जो economic survey में 2021-22 में good governance में पहला स्तान प्राप्त किया है 91 नंबर पुछा गया था हिमाचल प्रदेश के बजट 2022-23 में नीमन में से कितने प्रतिशत के आर्थिक विकास का अनुमान किया गया है which of the following percentage of economic growth is projected in हिमाचल प्रदेश बजट 2022-23 तो इसका जो राइट अंसर है हमारे पास that is C 8.03 जो है इसका राइट अंसर है हमारे पास 8.3 प्रतिशत तो 92 नमबर प्रशन पुछा गया था नीमन में से उस वर्ष की पहचान करे जिसमें हिमाचल प्रदेश बिधान सभा में पहली बार महिला स्पीकर नुक्त हुई तो आपने उस वर्ष को बताना है जब हिमाचल प्रदेश बिधान सभा में पहली महिला स्पीकर नुक्त हु योजना में प्रतिव्यक्ति आमदनी बढ़ाने का कितना लक्षय रखा गया है तो तीसरी जो पंचवर्शिय योजना है उसमें आमदनी बढ़ाने का लक्षय आपके पास जो रखा गया था ठीक है यहां पर मैं शियोड नहीं हूँ तो आप इसको देख सकते हैं अंसर की से क इसका राइट अंसर जो है क्या रहेगा 94 नंबर प्रशन पूछा गया था 2020 में ही भारत के नीमन में से किस राज्य ने सबसे अधिक क्रिशी विकासदर उपारजित की तो भीच आप दा फॉल्विंग इन स्टेट अचीव दा हाइएस्ट एग्रिकल्चर ग्रोथ रूट इ 2020 तो 94 का जो राइट अंसर है वह हमल पास मध्या प्रदिश मध्या प्रदिश ने जो है 2020 में जो सरबाधिक क्रिशी विकासदर है वो उपारजित की थी 95 नंबर प्रशन पूछा गया है 2019 में से नेमन में से किसे भारत रतन अवार्ड मिला तो 95 का जो राइट अंसर है आपके पास वह है नाना जी देशमुक राइट अंसर इस ए 96 नंबर प्रशन पूछा गया था आप से तो 96 का जो राइट अंसर है हमारे पास तो ये था हमारे पास 103rd Amendment Act 2019 जिसके तहर जो है EWS जो है रिजर्वेशन का प्राभधान किया गया सेंट्रोल जोब्स में और स्टेट की जोब्स में 97 नंबर प्रशन पूछा गया था दुट्य विश्य जो 1945 के अंत में किस देश का दूसरा सबसे बड़ा समराजिय था which was the following country had the second largest empire in the end of the second world war 1945 तो 97 का right answer जो है France है France का जो है दूसरा सबसे बड़ा समराज है ठीक है तीसरा जो 98 नमबर प्रशन पुछा गया है आपसे यहां पर 98 नमबर प्रशन पुछा गया था UNU सी UNU का चार्टर जिसे सेन फ्रांसिस्कों में रूप दिया गया वह पहली की जिस अधिवेशन पर आधारी था वह नीमन में किस अस्तान पर हुआ तो 98 का जो हमारे पास right answer है तो 98 का जो हमारे पास right answer है that is C डंबार्ट ओक्स में यह हुआ था ठीक है 99 नमबर प्रशन जो पुछा गया था आपसे यह पुछा गया था आपसे की Association of Southeast Asian Nation के बारे में कौन सा सही है आपने बताना था which is correct about the Association of Southeast Asian Nation तो 99 का जो right answer है that is A इसकी स्तापना 1967 में पांच रास्टोर ने की थी यह जो है आस्यान के बारे में Association of Southeast Asian Nation के बारे में सही है ठीक है last जो इसमें प्रशन पुछा गया था हपी जी के ग्रामर से संबंधित वो पूछा गया था identify from the following the correct date and the year of announcement of Central Bank of Sri Lanka expressing inability to repay the foreign debt तो श्रिलंका के केंद्रिय वैंक द्वारा दी गई नीमन में से उस घोशना किती थी तथा वर्श बताएं जिसमें उसने विदेशी कर्ज लोटाने में अपनी असमर्थता अब्यक्त की थी तो 100 answer जो हमार पास D है 4 अप्रेल 2022 को श्रिलंका का जो किंद्रिय वैंक है उसने जो है ये घोशना किती थी तथा वर्श जो है उन्होंने ये 4 अप्रेल 2022 को उन्होंने विदेशी कर्ज लोटाने में अपनी असमर्थता अब्यक्त की थी तो इसका right answer जो हमार पास D रहेगा तो thank you very much बाकी paper के लिए मेरे channel को अब subscribe जूर करें thank you